नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा विधानसभा सेशन जारी है। विधानसभा में हरियाणा सरकार के द्वारा भर्तियों का जो डाटा जारी किया गया है उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। इसके अलावा माननीय उपराष्ट्रपति जी जो कि कुरुक्षेत्र में गीता जयंती पर भर्तियों के बारे में बयान दिया है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे विस्तार से। अगर आप भी ये दोनों अपडेट देखना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखें और अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। विश्वसनीय चैनल है, लगातार आप तक सटीक खबरें भर्तियों से रिलेटेड पहुंचाई जाती हैं। तो साथियों, आपको पता होगा हरियाणा में बीजेपी सरकार आने से पहले भर्तियों का क्या रवैया था और 2014 में जब बीजेपी सरकार आई तो भर्तियों का क्या रवैया शुरू हुआ, क्योंकि पारदर्शी तरीके से ही भर्तियां शुरू हुई। मानते कुछ छुटपुट घटनाएं हुई या कुछ दो चार पाँच परसेंट या दस परसेंट तक भी साथियों सही कैंडिडेट ना लगे हों, लेकिन अस्सी नब्बे परसेंट अगर सही कैंडिडेट लगते हैं पारदर्शिता से तो उसमें पारदर्शिता की तरफ ही गिना जाता है, क्योंकि 2014 से पहले हरियाणा में 100 के 100 परसेंट कैंडिडेट कैसे लगते थे वो आपको पता है, सभी को बताने की ज़रूरत भी नहीं है। आज इसकी चर्चा क्यों हो रही है? क्योंकि साथियों 2014 के बाद जब 2019 में बीजेपी की सरकार दोबारा से 40 सीटें लाने में कामयाब रही है, बीजेपी 40 सीटों तक पहुंच पाई, उसका सबसे बड़ा कारण सरकारी भर्तियों में पारदर्शिता ही था। गलियारे में इसकी खूब चर्चा हो रही है कि सरकार भर्तियां मेरिट पर मिल रही हैं, जो कि ये 2019 में चर्चा थी। हालांकि पेपर लीक की घटनाएं भी हुई थी, उस समय भी मामले दर्ज भी हुए, किसी दूसरे के स्थान पर पेपर देने के मामले भी सामने आए। इसके बावजूद सरकार के पक्ष में यह माहौल बन गया कि गरीब परिवारों के घरों में अब सरकारी नौकरी बिना सिफारिश के मिल पाएगी। और साथियों, उस समय का आपको वो भी आलम याद होगा जब ऑनलाइन कुछ भर्तियों के एग्जाम लिए गए थे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के, जिसमें 90 में 90 नंबर तक आए थे, लेकिन कुछ लिमिटेड संख्या में ऐसी भर्तियां हुई थी जिसमें ऐसा सामने आया था, जिस कारण से साथियों वो मुद्दा ज़्यादा हाईलाइट नहीं हुआ और आखिरकार सरकार की छवि बनी कि सरकार पारदर्शिता से भर्तियां कर रही है। लेकिन 2019 के बाद क्या हुआ है वो भी देखने लायक बात होगी। 2019 के बाद सरकारी नौकरियों का जो रफ्तार है वो धीमी हो गई। हरियाणा में ग्रुप ए और बी पर हरियाणा लोक सेवा आयोग और सी और डी पर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग भर्ती करता है। इन दोनों आयोगों ने अक्टूबर 2019 से नवंबर 2023 तक सिर्फ 13,125 पदों पर भर्ती की है। यह डाटा खुद सरकार ने हरियाणा विधानसभा में दिया है साथियों।
कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के कारण ग्रुप सी और डी की भर्तियाँ हो ही नहीं पाई। ग्रुप ए और बी के पदों को भी वापस लिया जा रहा है, यानी कि HPSC में तो एक अलग ही मामला चल रहा है साथियों। ग्रुप सी और डी की तो सीईटी आने के बाद से भर्तियों का प्रोसेस अलग हुआ है। अब साथियों, लगातार इसके ऊपर सवाल भी उठाए जा रहे हैं, लेकिन अब इसमें कुछ पद ऐसे भी हैं जो पद विज्ञापित हो चुके हैं और कुछ ऐसे हैं जो कि विज्ञापित होना बाकी हैं। जैसे कि ग्रुप सी की बात करें तो हरियाणा पुलिस की भर्ती है, जिसमें 6000 पदों के ऊपर ये भर्ती आनी है, लेकिन विभाग की वजह से अभी तक इस भर्ती का जो पेच फंसा हुआ है, ये पेच विभागों की तरफ से है साथियों। और कुछ अब केस की बात की जाए तो साथियों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने जो जानकारी दी है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने 409 केसों का तो निपटारा किया है। अब आप सोच सकते हैं 409 केसों का निपटारा किया गया है और हरियाणा लोक सेवा आयोग द्वारा चौवन केसों का निपटारा किया गया है। यानी कि जब जब केस खत्म होगा साथियों, उसके बाद ही भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ पाएगी। इसके अलावा साथियों, माननीय उपराष्ट्रपति जी जगदीप धनखड़ जी कुरुक्षेत्र में रविवार को गीता जयंती पर बोलते हुए उन्होंने मुख्यमंत्री मनोहर लाल की भर्तियों के बारे में तारीफ की है। क्या क्या कहा है कि जब जब हरियाणा आया हूं तब तब मेरे लिए अद्भुत अनुभव रहा है। हरियाणा में आकर मुझे हमेशा ऊर्जा मिलती है। पूरे प्रदेश में हरियाणा की बात ही अलग है। उन्होंने सीएम साहब की काफ़ी तारीफ की है और उन्होंने ये भी कहा है साथियों कि पूरे देश में मुख्यमंत्री मनोहर लाल को पारदर्शिता, सूचिता और उत्तरदायित्वता के लिए जाना जाता है। गांव के बच्चे को मुख्यमंत्री ने बिना गलत प्रयास के नौकरी का पत्र देकर गीता को जमीनी हकीकत बनाया। मुख्यमंत्री मनोहर लाल गीता दर्शन के सच्चे सिपाही हैं। मुख्यमंत्री ने गीता की उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए सभी चुनौतियों का सामना किया है। अब गलियारे में चर्चा है कि उपराष्ट्रपति ने जो तारीफ की है वह तो सही है, मगर पिछले चार साल से भर्तियां सिर्फ तेरह हज़ार ही हुई हैं, तो वो भी देखना जरूरी होगा साथियों। तारीफ हुई है, अच्छी बात है, लेकिन धरातल पर कार्य करना भी बेहद ज़रूरी है। इस समय ग्रुप सी की बत्तीस हज़ार पदों पर भर्तियां और टीजीटी की चौहत्तर सौ इकहत्तर पदों पर भर्तियां कोर्ट में अटकी हुई हैं और पुलिस के छः हज़ार पद तो अभी तक विज्ञापित ही नहीं हुए हैं। वहीं HPSC की बात करें तो सहायक प्रोफेसर कॉलेज कैडर की भर्ती पाँच साल से नहीं हुई है। दूसरी तरफ जेबीटी की भर्ती 2012 के बाद आज तक नहीं आई।
वर्ष 2012 के विज्ञापित पदों पर 2014 में भर्ती हो गई थी। ग्रुप डी की भर्ती चल रही है साथियों तेरह हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा पदों के ऊपर, यानी कि कर्मचारी चयन आयोग के साठ हज़ार सात सौ पिचासी पद विज्ञापित हैं, जबकि हरियाणा लोक सेवा आयोग के आठ हज़ार दो सौ पचास, यानी कि साथियों टोटल उनसठ हज़ार पदों के ऊपर या उनसठ हज़ार से ज़्यादा पदों के ऊपर भर्तियां जो आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, यानी कि भर्तियां कंप्लीट तो होने वाली हैं साथियों। अगर सरकार उनसठ हज़ार पदों के ऊपर भर्तियां जो कि जारी हैं, क्योंकि ये भर्तियां चल रही हैं साथियों, ये भर्तियां जारी हैं, ये पूरी करती हैं तो माहौल पलट भी सकता है। समय का कोई नहीं पता, समय कब बदल जाए, अब देखना ये होगा। लेकिन आप अपनी तैयारी जारी रखें, क्योंकि सरकार कभी भी अपना गेम खेल सकती है, लेकिन आप सभी गेमों के लिए तैयार रहोगे तभी आपको जॉब मिल पाएगी। जो कैंडिडेट सभी गेम के लिए तैयार है उसी के हाथों में ज्वाइनिंग लेटर होगा। तो साथियों ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड जो भी अपडेट होगा वो आप तक पहुंचाया जाएगा। ये एक डाटा कह लीजिए या उपराष्ट्रपति जी का जो बयान था उसकी चर्चा कह लीजिए। तो साथियों ये जो भी जानकारी थी आपके साथ शेयर की गई है। ऐसे ही भर्तियों से रिलेटेड जानकारी आप तक पहुंचाते रहेंगे। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।